नमस्कार दोस्तों, CSN WORLD में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारतीय Rafale, पाक का F-16 या चीन का J-20 में से कौन बेहतर है। तो चलिए जानते हैं बिना किसी देरी के। Rafale विमान, इसके आते ही भारत वायुसेना की ताकत बढ़ जाएगी, क्योंकि हमारे दोनों ही पड़ोसी देशों यानी चीन और पाकिस्तान के पास ये खतरनाक फाइटर जेट नहीं है। पाकिस्तान के पास अमेरिका से खरीदा हुआ F-16 fighter jet है, तो चीन के पास अपना बनाया हुआ J-20 लड़ाकू विमान है। पाकिस्तान का F-16 fighter jet तो भारतीय Rafale के आगे कहीं नहीं टिकता, लेकिन चीन का J-20 fighter jet कई मामलों में Rafale को टक्कर देता है, लेकिन चीन के फाइटर जेट का जवाब भी हमारे पास है। आइए जानते हैं कि Rafale कैसे पाकिस्तान के F-16 और चीन के J-20 से बेहतर है। Rafale का कॉम्बैट रेडियस 3700 किलोमीटर है, जबकि F-16 का 4200 किलोमीटर है, वहीं J-20 का 3400 किलोमीटर है। कॉम्बैट रेडियस यानी अपनी उड़ान स्थल से जितना दूर विमान जाकर सफलतापूर्वक हमला कर लौट सकता है, उसे विमान का कॉम्बैट रेडियस कहते हैं। Rafale में लगी मिटियोर मिसाइल 150 किलोमीटर और स्कैल्प मिसाइल 300 किलोमीटर तक मार कर सकती है, जबकि हैमर यानी कि highly agile modular munition extended range एक ऐसी मिसाइल है जिनकी, जिनका इस्तेमाल कम दूरी के लिए किया जाता है। यह मिसाइल आसमान से ज़मीन पर वार करने के लिए कारगर साबित हो सकती है। अब बात करें पाकिस्तान की F-16 की, तो F-16 में सिर्फ एम राम मिसाइल है जो सिर्फ 100 किलोमीटर तक मार कर सकती है। चीन के J-20 की बात करें तो वो 300 किलोमीटर तक मार करने वाली PL-15 मिसाइलें और 400 किलोमीटर तक मार करने वाली PL-21 मिसाइलें लगी हैं। अब बात करते हैं ऊंचाई हासिल करने के मामले में पाकिस्तान के F-16 से Rafale काफ़ी आगे है। पाकिस्तानी F-16 की रेट ऑफ क्लाइंबिंग 254 मीटर प्रति सेकंड है। Rafale का रेट ऑफ क्लाइंबिंग 300 मीटर प्रति सेकंड है, जबकि चीन के J-20 की 304 मीटर प्रति सेकंड क्लाइंबिंग की ताकत है। Rafale एक मिनट में 18,000 मीटर ऊंचाई पर जा सकता है। पाकिस्तानी F-16 एक मिनट में 15,240 मीटर और चीन के J-20 एक मिनट में 18,240 जो है ऊंचाई पर मीटर पर जा सकता है। अब बारी आती है स्पीड की। चीन के J-20 fighter jet की स्पीड 2100 किलोमीटर प्रति घंटे है। पाकिस्तान F-16 की गति 2414 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि भारत की Rafale की गति 2450 किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी ध्वनि की स्पीड यानी कि गति से दुगनी स्पीड है। Rafale ओमनी रोल लड़ाकू विमान है, यह पहाड़ों पर कम जगह में उतर सकता है। इसे समुद्र में चलते हुए युद्धपोत पर उतार सकते हैं। Rafale चारों तरफ निगरानी रखने में सक्षम है। इसका टारगेट अचूक होता है। Rafale पर लगी गन एक मिनट में 2500 फायर करने में सक्षम है। Rafale में जितना तगड़ा रडार सिस्टम है उतना एफ सिक्सटीन में नहीं है। Rafale का रडार सिस्टम 100 किलोमीटर के दायरे में एक बार में एक साथ 40 टारगेट की पहचान कर सकता है, जबकि पाकिस्तानी एफ सिक्सटीन का रडार चौरासी किलोमीटर के दायरे में केवल 20 टारगेट को ही पहचान सकता है। इन तीनों लड़ाकू विमानों को देखकर, इनके आंकड़े देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आखिर इन तीनों में से बेहतर कौन है, कौन जो है वो भारत को टक्कर दे सकता है। इसी तरीके की वीडियो हम आगे भी आपको दिखाते रहेंगे और बताते रहेंगे कुछ ऐसी ही जानकारियाँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।